आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारी सफाई हुई है और सफाई होने के बाद में हमारा अगला पीरियड आया है और हमारा पीरियड बंद नहीं हो रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में हम क्या कर सकते हैं और क्या कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से हमारा पीरियड नहीं बंद हो रहा है, इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। तो आइए हम बात करते हैं कि सफाई कब करवाई जाती है। जैसे कि कोई महिला को अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई है और महिला उस प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना चाहती है या उस प्रेगनेंसी को वो कंटिन्यू नहीं करना चाहती है, तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि जब आपकी सफाई हो गई, सफाई होने के बाद में कुछ दिनों बाद 10-12 दिन बाद आपने अल्ट्रासाउंड भी करवा लिया, अल्ट्रासाउंड में भी पूरा क्लियरली ये आ गया कि आपका जो एबॉर्शन है पूरी तरह से सक्सेसफुल हो गया या पूरी तरह से कंप्लीट है, अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर जब आपका नेक्स्ट पीरियड आता है, यानी कि अगले महीने जब पीरियड आता है और पीरियड आता है तो वो बंद नहीं होता है, 7 दिन हो गए, 8 दिन हो गए, 10 दिन हो गए, तो ऐसे में पीरियड बंद ना होने के क्या कारण रहते हैं? सबसे पहला तो कि आपकी जो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग है वो सही तरीके से अच्छे से नहीं बन रही है और हार्मोन डिसबैलेंस हो गए, यानी कि हार्मोन में गड़बड़ी आ गई है जिसकी वजह से हार्मोन बैलेंस नहीं हो पा रहे और आपके पीरियड रुक नहीं पा रहे। तो ऐसी परिस्थिति में अगर आपको एक एक दो दो बूंद ब्लीडिंग हो रही है तो कोई घबराने की बात नहीं है, ये चीजें समय के साथ भी ठीक हो जाती है। और अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही तो ऐसे में आपको कोशिश करनी चाहिए कि जिस डॉक्टर ने आपकी सफाई की है या एबॉर्शन किया है, आपको उन डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनको ये बताना चाहिए कि मैडम या सर मुझे ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो अभी इस परिस्थिति में मैं क्या करूं। क्योंकि जनरली हम लोग सफाई भी करते हैं तो उसके बाद में आपको 21 दिन वाली दवाइयाँ चालू करवा देते हैं। उसका फायदा यही रहता है कि एक तो आपके पीरियड रेगुलर रहते हैं, दोबारा आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाते हैं और आपको जो ये एक एक दो दो बूंद ब्लीडिंग की या बीच बीच में पीरियड्स आने की जो समस्या रहती है वो जल्दी से ठीक हो जाती है। तो मान लो कि आपका डीएनसी के बाद में डॉक्टर ने 21 दिन वाली दवाई नहीं दी, नेक्स्ट पीरियड आ गया और नेक्स्ट पीरियड आपका बंद नहीं हो रहा, तो ऐसी परिस्थिति में आप कुछ दवाइयों का उपयोग कर सकते हैं जिससे कि अपनी ब्लीडिंग स्टॉप हो जाए। क्योंकि ऐसे में तो हम लोग यही बोलते हैं कि आप डॉक्टर के पास जाइए, है ना, कई सारे पेशेंट डॉक्टर के पास नहीं जा सकते, तो ऐसी परिस्थिति में वो क्या कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो आपको विटामिन सी वाले प्रोडक्ट ज्यादा लेने चाहिए, जैसे कि आपका ऑरेंज हो गया, मौसम्बी हो गई, आपका लेमन वाटर हो गया। इन चीजों से जो ब्लीडिंग का फ्लो है वो अपने आप ही कम हो जाता है। आपको गर्म चीजें नहीं खानी चाहिए, हो सके तो आइस पेड से सिकाई करनी चाहिए, ठंडा पानी पी सकते हो, बटर मिल्क ले सकते हो, यानी कि जो मट्ठा या छाछ रहती है उसमें आप 2-4 आइस क्यूब भी डाल सकते हो। मौसम के अकॉर्डिंग आप देख सकते हो, जैसे बहुत ज्यादा सर्दियों का मौसम है तो फिर आपको बहुत ठंडी चीजें नहीं खाना चाहिए, क्योंकि फिर आपका गला बैठ जाएगा, सर्दी जुकाम हो जाएगी, बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। पर अगर गर्मियों का मौसम है तो आप बिल्कुल खूब ठंडी चीजें खाओ, कोई मनाही नहीं रहती है। तो ऐसी परिस्थिति में अगर हम मेडिसिन के बारे में बात करें।
तो मेडिसिन में एक तो ब्लीडिंग स्टॉप के लिए जैसे ट्रेनेक्सा मेफिनिक एसिड वाली जो टेबलेट आती है जिसका नाम टेक्साकाइंड एम एफ 500 mg की रहती है, यानी कि 500 mg की रहती है, वो टेबलेट आप पांच दिन तक सुबह शाम खाने के बाद में यानी कि 10 गोलियां लेना है टेक्साकाइंड एम एफ। इसके बाद में आपको Ovral L टैबलेट का एक स्ट्रिप लेना है जिसमें कि 21 टेबलेट आती है, यानी कि 21 गोलियां आती है। मान लो आपने देख लिया कि मेरा पांचवा दिन हो गया, छठा दिन हो गया, आठवां दिन हो गया, तो भी ब्लीडिंग नहीं रुक रही है, तो आप कितना इंतजार करोगे? तो डॉक्टर भी आपको यही ट्रीटमेंट देंगे। पर ये वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है, है ना, कि हम क्या कर सकते हैं अगर नहीं जा पा रहे, क्योंकि कई सारे ऐसे ग्रामीण क्षेत्र रहते हैं जहाँ डॉक्टर की उपलब्धियां नहीं है, या बहुत दूर दूर सौ सौ किलोमीटर तक कोई हॉस्पिटल नहीं है, या अच्छे डॉक्टर नहीं है, अच्छे फैसिलिटी नहीं है, तो पेशेंट क्या ही करेगा, है ना। ब्लड बहने से तो बेटर है कि आप कुछ तो ट्रीटमेंट लीजिए। पर मैं आपको यही कहूंगी कि मान लो अगर आप अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट नहीं कर पा रहे तो मेरी भी ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है, अपॉइंटमेंट बुक करके जो भी प्रॉब्लम है आप मुझे भी बता सकते हैं, क्योंकि कोई भी मेडिसिन डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेना ठीक है, अपनी मर्जी से या सेल्फ मेडिकेशन आपको नहीं करना चाहिए। तो जो ट्रेनेक्सा एमएफ टैबलेट रहती है वो ब्लीडिंग स्टॉप के लिए रहती है स्पेशली, चाहे आपको किसी भी तरह से ब्लीडिंग हो रही है तो ये ब्लीडिंग को बंद करने का काम करती है। Ovral L टैबलेट के जैसी और भी बहुत सारी टेबलेट्स आती है, जैसे नोविलोन आती है, फेमिलोन आती है, यास्मिन आती है, जास्मिन आती है, और भी यामिनी के नाम से आती है, और भी बहुत सारी अलग अलग कंपनियों की अलग अलग नाम से दवाइयाँ आती है। तो इनमें स्पेशली 21 टेबलेट होती है। इसको एक टेबलेट पर डे रात में खाने के बाद में लेना रहता है। मान लो आप ये कोर्स शुरू करते हैं, जैसे TrenaxaMf जो टेबलेट है या टेक्साकाइंड टेबलेट है, ये दोनों में कंटेंट सेम ही रहता है, बस ब्रांड का फर्क आ जाता है। तो टेक्साकाइंड एमएफ जो टेबलेट है सुबह शाम लेना है और उसी दिन से Ovral L टैबलेट भी आपको रात से चालू करना है। एक टेबलेट पर डे लेना है Ovral L की रात में खाने के बाद में। 21 दिन का कोर्स है। जो आपको ब्लीडिंग हो रही थी दो से तीन दिन में, चार दिन में पूरी तरह से बंद हो जाएगी। इसके साथ में आपको डाइट भी फॉलो करना है जो मैंने बताई है, जैसे कि विटामिन सी वाले जो खट्टे प्रोडक्ट रहते हैं वो ज्यादा मात्रा में लेना है और ठंडी चीजें लेना है, जिससे कि ब्लीडिंग का फ्लो उन चीजों से भी कंट्रोल हो जाए और कुछ दवाइयों से भी हो जाए। अब 21 दिन की जो टैबलेट है आपकी वो खत्म हो जाएगी। खत्म होने के बाद में फिर दोबारा से आपका पीरियड आ जाएगा, तो आपका जो पीरियड साइकिल है 28 डेज का हो जाएगा। यानी कि जो Ovral L टैबलेट रहती है उसको खत्म होने के बाद एक हफ्ता इंतजार करना पड़ता है पीरियड आने का। जैसे 21 दिन की तो टेबलेट रहती है, टेबलेट खत्म होने के तीन दिन बाद पीरियड आता है, किसी का पांच दिन बाद आता है, किसी का छह दिन बाद आता है, तो टोटल मिला के अट्ठाईस दिन का सर्कल हमारा बन जाता है। तो इससे हमारे पीरियड भी रेगुलर हो जाते, प्लस आपको जो सफाई के बाद में ब्लीडिंग ना रुकने की समस्या थी वो भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है, हार्मोन भी बैलेंस हो जाते, ताकि हम कमजोर भी नहीं पड़ते। क्योंकि अगर आपको लंबे टाइम तक ब्लीडिंग होती रहेगी, ब्लीडिंग कंट्रोल नहीं होगी, तो क्या होगा, आपको खून की कमी हो जाएगी, जिसके कारण आपको चक्कर आना, आपकी बॉडी का कलर चेंज होना, बेहोशी होना, बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस तरह से आप अपनी जो समस्या है उसका समाधान करवा सकते हैं। धन्यवाद।